Hello students, welcome back to Prabha Classes. आज हमारी फर्स्ट क्लास है INDIAN MAP के ऊपर, तो आज हम डिस्कस करेंगे INDIAN MAP. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये है हमारे इंडिया का नया मैप, 370 हटने के बाद जो एक नया मैप आया है। तो मैप स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहूँगी कि अगर आप GEOGRAPHY पढ़ रहे हैं तो GEOGRAPHY पढ़ने से पहले चाहे आप GEOGRAPHY वर्ल्ड की पढ़ रहे हो या फिर आप इंडिया की पढ़ रहे हो, पढ़ने से पहले आपको सबसे ज़रूरी है मैप रीड आउट करना, मैप देखना कि मैप में कौन सी, अगर आप इंडिया की GEOGRAPHY पढ़ना चाह रहे हैं तो सबसे पहले उसमें आपको ये समझना होगा कि क्या हमारे जो इंडिया है उसकी बाउंड्रीज हैं, कौन से स्टेट की बाउंड्री किस कंट्री से मैच कर रही है, ठीक है। और सबसे इम्पोर्टेंट कि हमारे इंडिया के मैप में कौन सा स्टेट किस पोजीशन पे है। जब आपको मैप में जितने भी स्टेट हैं अपनी पोजीशन पे आपके माइंड में फिक्स हो जाएँगे, उसके बाद आप समझिएगा कि आपकी 20% GEOGRAPHY रेडी है। उसके बाद जैसे ही आप फिर अपने जो नाइबरिंग कंट्रीज हैं, जो अपने पड़ोसी देश हैं, उनको जब आप पढ़ना शुरू करेंगे तो तब देखेंगे कि जो हमारे कंट्री है, जो नाइबरिंग कंट्री है, पड़ोसी देश, वो हमारे देश के किन-किन राज्यों से सीमा साझा करते हैं। तो जब आपको ये पता होगा कि कौन सा स्टेट किस पोजीशन में है, यानी कि मैप के अंदर हमारे INDIAN MAP के, तो आप ये भी समझ पाओगे कि हाँ, इस इस स्टेट की बाउंड्रीज जो है हमारे दूसरे हमारे किस नाइबर कंट्री से अटैच हो रही हैं। देखिए, ये है फिजिकल मैप इंडिया का। यहाँ पे आप देख रहे होंगे, यहाँ पे ये ग्रीन एरिया है, फिर यहाँ पे आप देख रहे होंगे यहाँ पे डार्क ग्रीन है। देखिए, जो ये है हमारी हिमालय रेंज है, और ये हिमालय रेंज हमारी यहाँ से लेकर के और ये यहाँ से और फिर ये यहाँ तक फैली हुई है। अब आप कह रहे होंगे यहाँ पे तो कहीं दिखाई नहीं दे रहा, ये आपका नेपाल का एरिया है, ये, ये आपका नेपाल है, इसलिए इस मैप में सिर्फ इंडिया का मैप शो किया गया है, नेपाल नहीं शो किया गया है। तो ये जो बाकी रेंज है ये नेपाल के एरिया में आती है, हिमालय रेंज जो है। अगर आप आगे हम देखें तो इधर की साइड में ही देखेंगे आप, ये बहुत ही लाइट कलर में है, तो ये डेजर्ट्स एरिया है, यानी कि इधर रेगिस्तान ज़्यादा है तो राजस्थान ही होगा इधर। इधर आप एक चीज़ मैं और बताना चाहूँगी आप लोगों से कि यहाँ पर आपने देखा होगा कि बहुत डार्क कलर कहीं जो है बहुत डार्क कलर है तो कहीं बहुत लाइट कलर है। तो जहाँ जहाँ पर डार्क कलर है तो वो बता रहा है कि यहाँ पे जो माउंटेन्स हैं, यानी कि जो पर्वत हैं, वो बहुत ही ऊँचे हैं, ठीक है। और जैसे ही इनका कलर लाइट होता चला जा रहा है तो वो शो कर रहा है कि यहाँ पे जो पर्वत हैं वो कम ऊँचे हैं, ठीक है, उनकी ऊंचाई कम होती जा रही है यहाँ से। जैसे कलर लाइट होता दिखाई दे रहा है आपको, वैसे ही जो लाइट कलर है वो सिंबल है कम ऊँचे पर्वतों का, और जो डार्क ग्रीन कलर है वो सिंबल है आपके ऊँचे पर्वतों का। अब यहाँ पर अगर हम नेक्स्ट देखें तो आपको ये एक दिखाई दे रही होगी एक स्काई ब्लू कलर की ये, ये वाली लाइन, ये है आपकी ब्रह्मपुत्र नदी, ठीक है। ये सबसे जो भारत की सबसे चौड़ी नदी है, इसकी जो विड्थ है वो बहुत ज़्यादा है। तो ये हैं और भी काफ़ी सारी रिवर्स हैं, बट अभी हमारा टॉपिक रिवर्स वगैरह नहीं, मैंने सिर्फ आपको ओवरव्यू दे रही थी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, चलते हैं अपने मैप। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और हम शुरुआत करेंगे इंडिया के अंदर जितने स्टेट हैं उनकी लोकेशन की, कि कौन सा स्टेट किस लोकेशन पे है। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए हम स्टार्ट करेंगे यहाँ से, ये हम एक ट्रायंगल बनाएँगे और इस ट्रायंगल से हम इसके यहाँ से ये लेकर के और ये जो ये लाइन है ये मिडल ऑफ द ट्रायंगल से लेकर के हम इसको यहाँ से मैच कर देंगे। उसके बाद फिर हम इसी पॉइंट से लेकर के यहाँ से हम इसको मैच करेंगे, यहाँ से इसे मिलाएँगे। उसके बाद फिर इसी इस वाले पॉइंट से हम लेंगे और इसको यहाँ से मैच कर देंगे और यहाँ से लेकर के हम ऐसे बना करके लेके आएँगे और हम इसको यहाँ से मैच कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये इस ट्रायंगल के थ्रू हमने तीन स्टेट कवर कर लिए हैं। अब ये स्टेट कौन-कौन से हैं? ये है आपका पंजाब, ये है आपका हरियाणा और ये है आपका हिमाचल प्रदेश, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद हमें बनाना है डायनासोर के फेस की तरह एक फेस बनाना है। उसके लिए हम थोड़ा सा स्पेस लेंगे और स्पेस हम लेंगे इस तरह लाइन खींच के, ठीक है। ये लाइन हमने खींच ली, स्पेस हो गया है हमारा। अब इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे फेस बनाना, किसका, डायनासोर का। डायनासोर लाइक फेस बनाएँगे हम। तो ये जो थोड़ी सी वो आगे हल्का सा सींग निकला हुआ रहता है ना उनका, उस तरह से। और ये यहाँ से लेकर के नीचे लेकर के आएँगे हम। और ये इसके बाद हम यहाँ पे थोड़ी सी इसकी गर्दन बनाएँगे। ये हम बना के लेके आ रहे हैं ये, ठीक है। ये हमारा बन गया डायनासोर का फेस। अब ये जो हमारा डायनासोर का फेस बना है इसको हम कहेंगे एमपी, ठीक है। क्या है ये हमारा एमपी, यानी कि मध्य प्रदेश। अब हमें क्या करना है, अब यहाँ से हमें ये इस पॉइंट से हमें ये डायनासोर का फेस है ना, इसको मैच करते हुए और हम ऐसे लेकर के आएँगे। ये हो गया हमारा गुजरात। उसके बाद यहाँ पे ये जो हमारा स्पेस बन के आया है, ठीक है, ये स्पेस बचा है ना हमारा यहाँ पर, तो ये हो गया आपका राजस्थान। नेक्स्ट, अब हम इधर की एरिया में आ जाते हैं। अब यहाँ से एक लाइन हम ड्रॉ करेंगे और ये इससे हमने मिला दी। अब यहाँ पर हमारा ये हो गया अपना यूपी, यहाँ तक हो गया। नेक्स्ट, अब हम क्या करेंगे, अब ये गर्दन है डायनासोर की, अब इसको बंद भी तो करना होगा। अब यहाँ से हम एक पॉइंट लेंगे और ये हमारा ये, ये हो गया हमारा क्या, आंध्र प्रदेश। अब हमारा ये वाला एरिया बचा है, यहाँ से हम लेंगे और ये हमारा ये आ गया, ये है हमारा उड़ीसा। अब यहाँ पे हम आएँगे, यहाँ से पहले तो हम ये वाला एरिया ब्लॉक कर देंगे, बंद कर दिया हमने यहाँ से, और एक ये हमने इधर से ये बंद कर दिया है। ये वाला जो आपका एरिया है ये है आपका सिक्किम।
अब यहाँ पे ये ऊपर का एरिया हमारा सिक्किम हो गया है। यहाँ से हमने ये बंद कर दिया है, ये जो लाइन आ रही थी। अब यहाँ से हम लेकर के आएँगे इस तरह से और ये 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 हो गया आपका वेस्ट बंगाल। अब हमारा ये वाला एरिया बचा है, ये हो गया हमारा बिहार। ठीक है, दोबारा लिख देती हूँ, बिहार। यहाँ का हमारे कंप्लीट हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इस लाइन को लेकर के आएँगे यहाँ पे। ये हो गया हमारा एरिया महाराष्ट्र का। अब महाराष्ट्र के नीचे से हम लेंगे छोटा सा पॉइंट। ये हमारा पॉइंट जो है, हमारा ये वाला एरिया, ये है हमारा गोवा। उसके बाद थोड़ा स्पेस छोड़ने के बाद हम यहाँ से ये लाइन लेंगे, ये ये है हमारा केरला, केरल। अब यहाँ पे हम इस लाइन से यहाँ से ला करके इसको यहाँ टच कर देंगे। अब ये हो गया हमारा कर्नाटका और यहाँ पे ये है हमारा तमिलनाडु। अब हम कुछ स्टेट ऐसे हैं जिनका डिवाइडेशन हुआ, जैसे कि ये हमारा है एमपी, एमपी का ये पार्ट हो गया छत्तीसगढ़, यानी कि एमपी से ये पार्ट निकाल करके सेपरेट बन गया एक अलग स्टेट जिसे कहते हैं छत्तीसगढ़। वहीं अगर हम बिहार की बात करें तो बिहार के मैप में से यहाँ से ये कट होकर के अलग स्टेट बना है जिसे कहते हैं हम झारखंड। वहीं यूपी में से ये पार्ट कट के निकल के ये बन चुका है उत्तराखंड। जैसे आप जानते हैं कि जो उत्तराखंड है पहले यूपी का ही पार्ट हुआ करता था।
वहीं पर अगर हम आंध्र प्रदेश की बात करेंगे तो आंध्र प्रदेश से भी निकल के बना है आपका तेलंगाना। ये है आपका तेलंगाना। अब हम आते हैं इधर की साइड, अपने सिक्किम की साइड। देखिए ये जो हमारी बाउंड्री है ये वाली, इसके जो पूर्व है, मैं आपको बता दूं कि मैप में ये होता है ईस्ट, ये होता है आपका वेस्ट, ये वाला एरिया होता है आपका नॉर्थ और ये नीचे होता है आपका साउथ। अब ये हमारा जो पूर्वांचल, इसे पूर्वांचल भी कहा जाता है, जो पूर्वी भाग है, इसमें हमारे सेवन STATES हैं। इन्हें क्या कहा जाता है? इन सेवन STATES को कहा जाता है सेवन सिस्टर्स। तो देख लेते हैं हम, पहले यहां से हम इस पॉइंट से उठाएंगे और इस पॉइंट से इस तरह ला करके हम इसको यहाँ पे मैच कर देंगे। ये हो गया हमारा अरुणाचल प्रदेश। अब यहां से हम ये आपका यहाँ पे इसको मिला देंगे, फिर यहीं से उठाएंगे हम, यहाँ से लेकर के इससे मैच कर देंगे। ये हमारा ये इससे हो जाएगा और ये आपका ये। उसके बाद फिर यहाँ से ये मिलाएंगे इस वाले पॉइंट पे ले जाकर के। ये आपका हो गया असम, ये हो गया आपका नागालैंड, ये हो गया आपका मणिपुर, ये हो गया आपका मिजोरम, ये है आपका त्रिपुरा और ये है आपका मेघालय। अब देखिए कंफ्यूजन हो जाती है पूर्वांचल के स्टेट को कैसे लर्न करने की। तो जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ से ये वाला एरिया हमने निकाल दिया, ये वाला, तो ये इधर आउटसाइडर आउटसाइड एरिया जो हो गया ये हो गया आपका अरुणाचल प्रदेश का। अब जहाँ पे अरुणाचल प्रदेश की बाउंड्री हमने बंद की है यहाँ से, यहीं से स्टार्ट हो रहा है आपका नागालैंड, उसके बाद आपका मणिपुर आ रहा है, फिर उसके नीचे आपका मिजोरम आ रहा है।
अब देखिए इनको कैसे सीक्वेंस से लर्न करेंगे कि पहले कौन सा स्टेट आ रहा है, नागालैंड। नागालैंड के नाम में ही क्या आ रहा है, नाग, ठीक है, तो नागालैंड से नाग हम लर्न करेंगे। अब जहां पर नाग होंगे, नॉर्मल सी बात है मणि की बात तो वहीं आएगी, तो नाग के बाद सीधे मणि की बात आती है, तो नागालैंड और फिर उसके बाद मणिपुर। नेक्स्ट आपका आता है मिजोरम। अब जिसके हाथ में मणि लग जाएगी, यानी कि जिसको मणि मिल जाएगी, उसके तो मजे आने ही आने हैं, तो ये हो गया आपका मिजोरम। नागालैंड, मणिपुर और आपका मिजोरम। उसके बाद त्रिपुरा आप यहाँ पे याद रखेंगे, ये त्रिपुरा है इधर साइड में जो है। उसके बाद मेघालय की बात आती है कि मेघालय को कैसे लर्न करेंगे। अब देखिए, जैसे आपने देखा होगा कि आपका ये जो एरिया है ये वाला यहाँ पर, ठीक है, ये तो आपका इधर बंद हो जाता है, ये सारा एरिया आपका क्या आ रहा है, ये ये बे ऑफ बंगाल की आ रही है। अब यहाँ पर नॉर्मल सी बात है, देखो सीधे बे ऑफ बंगाल के सीधे ऊपर क्या है, मेघालय, मेघालय। अब मेघालय जब सीधे इसके ऊपर है तो इसका असर तो होगा ही होगा, और मेघालय में आपको पता ही सबसे ज्यादा बारिश भी होती है, तो मेघा यानी कि बारिश, बारिश यानी कि पानी, तो सीधे ऊपर यहाँ पे लेकर के आएंगे तो ये हो गया आपका मेघालय। और बाकी का जो बचा हुआ बीच का एरिया है वो आ गया आपका असम, ठीक है। अब हमारे ये स्टेट हो गए हैं। अब बात आती है हमारे यूनियन टेरिटरीज यानी कि संघ शासित प्रदेश की। तो नए वाले मैप के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो ये है हमारा लद्दाख जो यूनियन टेरिटरीज बन चुका है, और ये है आपका जम्मू और आपका कश्मीर, जम्मू कश्मीर, ओके। उसके बाद फिर आपका यहाँ नीचे आ जाए हम साउथ के एरिया में, तमिलनाडु की साइड में, तो यहाँ पे आपका ये क्या आ रहा है, ये है आपका पांडिचेरी। उसके बाद फिर हम आते हैं यहाँ पे गुजरात साइड में, यहाँ पे ये गुजरात के यहाँ पे ये नीचे यहाँ पे है हमारा दमन और द्वीप। आप हाथों हाथ लिखते रहना, नोटबुक में नोट करते रहें। उसके बाद फिर यहाँ पर, यहाँ इस एरिया में यहाँ पर ये आपको ग्रीन दिखाई दे रहा होगा और ये हमारा यहाँ पर, ठीक है। मैं थोड़ा सा और डार्क कर देती हूँ, वैसे इतना बड़ा है नहीं है लेकिन थोड़ा सा देखने में आसानी हो। ये है हमारे दादरा, एक मिनट, ये है हमारे दादरा और नागर हवेली, ठीक है।
उसके बाद नंबर आता है आपका चंडीगढ़ का। तो ये इधर पंजाब और हरियाणा के साइड में यहाँ पर, ठीक है, ये है आपका चंडीगढ़। क्या है? चंडीगढ़। उसके बाद यहाँ पर ये आपका ये एरिया, ये है आपका क्या है? दिल्ली, यानी दिल्ली। उसके बाद उसके बाद यहाँ नीचे हम आए तो यहाँ पे ये है हमारा लक्षद्वीप, ठीक है, क्या है ये हमारा लक्षद्वीप। उधर फिर यहाँ पर अगर हम आते हैं तो ये है आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ठीक है, ये है हमारा जो ये वाला एरिया आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे छोटा सा, ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह है और ये हमारा ये वाला एरिया जो है यहाँ पर ये आपका लक्षद्वीप है, ये वाला, ये वाला, ये लक्षद्वीप है। ओके, तो ये थे हमारे इंडिया के जितने STATES हैं, हमने एक एक करके सारी आपको बता दी है। आप कोशिश करें मैप बनाएँ खुद से या फिर मार्केट से लेकर के आएँ और उस पर बना करके आप प्रैक्टिस करें, ठीक है। I hope कि ये समझ में आया होगा। स्टार्टिंग जैसे मैंने आपको बताई थी, आपको स्टार्टिंग वैसे ही करनी है, ठीक है। जैसे पहले मैंने यहाँ पर ये बनाया था, आपका ट्रायंगल बनाया था, ठीक है। इसी के, इसको बनाने के हिसाब से, इसके हिसाब से पहले आप ये तीनों स्टेट बनाएँगे, उसके बाद फिर यहाँ से जैसे मैंने आपको बताया था ये स्पेस देंगे, उस स्पेस देने के बाद फिर आप ये जैसे मैंने आपको बताया था डायनासोर का यहाँ पर ये फेस बनाएँगे, ठीक है। उसके बाद फिर हमने जैसे बताया था फिर यहाँ से ये इसकी गर्दन बंद, मतलब जो है बंद करेंगे। उसके बाद फिर जैसे जैसे मैंने आपको बताया है आप बैक करके आप वीडियो को बाद भी देख लीजिए और I hope कि आप ज़रूर ट्राई करेंगे। देखिए ये मैप अगर आपको इनकी लोकेशन अगर आपके माइंड में सेट हो गई ना, तो मैं सच बता रही हूँ फिफ्टी परसेंट आपका जो GEOGRAPHY है वो आपकी कमांड में हो जाएगी। और वीडियो ज़्यादा बड़ा होने की वजह से यहीं पे समाप्त करते हैं हम आज का मैप की जो हमारी वीडियो है। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। और इसके बाद जो मैं स्टार्ट करूँगी मैप की क्लासेस, तो वो मैं स्टेट बाय स्टेट एक एक स्टेट उठाऊँगी, उसके बाद उसमें कितने दर्रे हैं, कितनी घाटियाँ हैं, कहाँ से सीमा किसकी, किस कंट्री से आ, हमारे नाइबरिंग कंट्री से मिल रही है, ठीक है, स्थलीय क्षेत्र कितने हैं और जो तटीय सीमा है, स्थलीय सीमा है, वो सारी कैसी है हमारी, एक एक करके बैक टू बैक में उस पर वीडियो बनाऊंगी। वैसे नेक्स्ट जो मेरी क्लास होगी मैप की, वो आपकी जम्मू कश्मीर और लद्दाख से रिलेटेड होगी। तो आई होप कि आपको क्लास पसंद आई हो। And at last, thanks for watching. Please, please like, share and subscribe. Take care. Bye-bye.